समय बीत जाने के बाद में कद्र की जाए तो वो कद्र नहीं, अफसोस कहलाता है। कुदरत ने हम सबको हीरा ही बनाया, बस शर्त यह है कि जो घिसेगा वही चमकेगा। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। और हमारे जीवन को सबसे अधिक प्रभावित करने वाले बृहस्पति देव के कुंभ राशि में वक्री हो जाने के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है और इस एपिसोड में हम dhanu rashi पर बृहस्पति के वक्री गोचर का क्या असर पड़ने वाला है इसके बारे में ही विश्लेषण करेंगे। क्या आप धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष यह चार प्रकार के पुरुषार्थ प्राप्त करना चाहते हैं? यदि हाँ, तो यह एपिसोड आपको राह दिखा सकता है। कैसी विचित्र स्थिति है कि शुक्र दैत्य गुरु है और बृहस्पति देवगुरु है। इनमें शुक्र संपत्ति का भोग व बृहस्पति धन प्राप्ति के कारक हैं, लेकिन है दोनों परस्पर शत्रु। दोनों की श्रेष्ठता हो तभी व्यक्ति पैसा कमा करके उसका उपभोग कर सकता है, संग्रह कर सकता है। जन्म कुंडली में इन दोनों ग्रहों अर्थात बृहस्पति और शुक्र का सूर्य और चंद्रमा से अच्छा संबंध हो या इन पर दृष्टि हो तो व्यक्ति जीवन में पर्याप्त मात्रा में धन संपत्ति संग्रह कर सकता है। और इसी कारण से शुक्र चंद्रमा का संबंध लॉटरी योग बनाता है तो बृहस्पति और चंद्रमा का संबंध गज केसरी योग बनाता है। बृहस्पति फर्स्ट, फिफ्थ, नाइन्थ और टेंथ भावों के अर्थात चार भावों के कारक ग्रह हैं। इन चार भावों में स्थित बृहस्पति व्यक्ति को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष यह चार प्रकार के पुरुषार्थ प्रदान करते हैं। एजुकेशन, मैरिड, संतान, धर्म, धन और परोपकार। जीवन के इन महत्वपूर्ण विषयों पर, सेक्टर्स पर बृहस्पति देव का अधिकार है। इन पक्षों से संतुष्ट व्यक्ति निसंदेह भाग्यशाली माना जाता है, भाग्यशाली होता है। बृहस्पति के कुंभ राशि में वक्री होने से, जो कि 20 जून 2021 को होने वाले हैं, मिथुन राशि को पंचम दृष्टि से, सिंह राशि को सप्तम दृष्टि से और अपनी नौवीं दृष्टि से तुला राशि को दृष्टिपात करेंगे। और बृहस्पति देव जहां जहां पर भी दृष्टिपात करते हैं वहां वहां अपना शुभ प्रभाव दिखलाते हैं। और वक्री बृहस्पति तो और ज्यादा शुभ, अति शुभ माने जाते हैं। 20 जून 2021 को बृहस्पति वक्री हो जाएंगे, कुंभ राशि में चलते चलते वक्री हो जाएंगे तथा 18 अक्टूबर तक वक्री ही रहेंगे। और वक्री चाल से वापस चलते हुए बृहस्पति 14 सितंबर 2021 को तीसरी बार मकर राशि में पुनः प्रवेश कर जाएंगे। बृहस्पति के इस वक्र गति परिवर्तन का प्रभाव सभी राशियों पर होगा। तो आइए इस राशिफल के माध्यम से डालते हैं उन सभी प्रभावों पर एक नजर। और इस राशिफल में मैं बृहस्पति का जिस भाव में स्थित है, जिस भाव में अर्थात कुंभ राशि में बृहस्पति वक्री हो रहे हैं उसका प्रभाव, और साथ ही साथ बृहस्पति की जो पांचवी, सातवीं और नौवीं दृष्टि है उसका इंपैक्ट भी आपकी राशि पर क्या पड़ने वाला है, इन सभी के बारे में बात करूंगा, इन सभी का विश्लेषण करूंगा। तो आइए आरंभ करते हैं।
धनु राशि से तीसरे भाव में गोचरवश बृहस्पति देव वक्री हो रहे। थर्ड हाउस आपके भाई बहनों, पड़ोसियों, संचार, कम दूरी की यात्राएं, साहस, पराक्रम आदि का कारक माना जाता है। कुंभ राशि में वक्री बृहस्पति सप्तम भाव, सेवंथ हाउस, भाग्य भाव नाइन्थ हाउस और लाभ भाव अर्थात इलेवेंथ हाउस को विशेष रूप से प्रभावित करेंगे। ध्यान रखिएगा कि बृहस्पति की दृष्टि में ही अमृत है। बृहस्पति के राशि परिवर्तन से शारीरिक तकलीफ होती है और भाई बहनों के साथ में विवाद उत्पन्न हो सकते हैं। परिवार वालों से तो झगड़े होते हैं, लेकिन सोशल लाइफ में सम्मान मिलेगा और प्रोफेशनल लाइफ में भी आप सफल रहेंगे। आर्थिक रूप से भी आपके लिए समय अच्छा हो सकता है। इस दौरान आप बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी हो सकते हैं और अहंकार की भावना आपके अंदर डेवलप हो सकती है। सरकारी कर्मचारियों का विरोध सहन करना पड़ेगा, फ्रेंड्स को परेशानी में देखना पड़ेगा, उनको सहयोग करने की आवश्यकता पड़ेगी और अब यात्राएं भी लाभदायक नहीं रहेगी या सुविधाजनक नहीं रहेगी। रोजगार में विवाद उत्पन्न हो सकता है, कई बार नौकरी छूट जाने की संभावनाएं आ सकती है। जो लोग जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, उनके लिए ये गोचर शुभ नहीं है या फिर संघर्ष वाला है। आपको बृहस्पति के उपाय करने से अशुभता में कमी आएगी, जमीन जायदाद का सामान्य सुख ही मिल पाएगा। आइए अब बात करें बृहस्पति के दृष्टिफल की। बृहस्पति को दो विशेष दृष्टियां प्राप्त है, अर्थात बृहस्पति कुंभ राशि में स्थित है, वहां से बृहस्पति मिथुन राशि को, सिंह राशि को और तुला राशि को अर्थात फिफ्थ, सेवंथ और नाइन्थ दृष्टि से प्रभावित करेंगे। इन दृष्टियों का असर क्या होगा आपकी राशि पर, यह मैं बताने का प्रयास कर रहा हूं। वक्री बृहस्पति अपनी पांचवी दृष्टि से मिथुन राशि, शत्रु राशि, सप्तम भाव को देख करके दाम्पत्य सुख में सुखद अनुभूति देंगे। मित्रता या प्रेम प्रसंगों के लिए यह समय अच्छा माना जाएगा। आपको इस गोचर काल में शादी का प्रस्ताव मिल सकता है और फिर नवंबर के बाद में विवाह के योग बन सकते हैं। जो लोग विवाह के इच्छुक हैं उनका रिश्ता पक्का हो सकता है। कार्य व्यवसाय में आपके कैरियर फील्ड में आपको अब राहत मिलने लगेगी, नई ताकत का एहसास होगा या ऊर्जा, फिटनेस, एनर्जी लेवल ये सब आपके अंदर आपको महसूस होगा। और इस समय में परिवार के सदस्यों के साथ में आपसी समझ, एडजस्टमेंट बढ़ेगा। आपके जीवन साथी को हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज परेशान कर सकते हैं और पड़ोसियों के साथ में संबंध सुधारने का आपको प्रयास करना चाहिए, अन्यथा वो आगे जाकर के आपको ज़्यादा दुखदाई हो जाएगा। आइए अब बात करें बृहस्पति की सप्तम दृष्टि की। वक्री बृहस्पति की सातवीं दृष्टि मित्र सूर्य की सिंह राशि पर अर्थात नाइन्थ हाउस पर भाग्य भाव पर है और इस दृष्टि से भाग्य में वृद्धि होने के योग आएंगे। धार्मिक प्रवृत्ति, पूजा पाठ, धर्म कर्म की आदत पनपेगी या आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा। समाज में यश, मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी।
स्टूडेंट्स के लिए नई योजनाओं में व्यवधान या मानसिक रूप से अशांति वाली स्थिति आएगी, बहुत अपसेट हो सकते हैं। और यदि आपके कोई मामले अदालत से संबंधित चल रहे हैं तो उलझे स्थितियां अगस्त से नवंबर के बीच में कुछ रिलैक्स कर सकती है या समाधान की उम्मीद आप प्राप्त कर सकते हैं। हो सकता है आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की स्थितियां भी बन जाए। स्वास्थ्य के लिहाज से थोड़ा नाजुक और सतर्क रहने का समय है, लेकिन यदि कोई ऑपरेशन करना बहुत ज़रूरी है तो वो ऑपरेशन इस गोचर काल में करवाया जा सकता है, अर्थात 20 जून से लगा करके 14 सितंबर तक। आइए अब बात करें बृहस्पति की नौवीं दृष्टि की। बृहस्पति की नौवीं दृष्टि लाभ भाव अर्थात तुला राशि पर होगी, शत्रु राशि पर होगी। इससे आमदनी, लाभ, यश के मार्ग में रुकावटें अब कुछ कम होंगी या दूर होंगी। अब तेजी से कामकाज होगा, अपनी मेंटल एबिलिटी से कैरियर में ताकत, प्रगति हासिल होगी, अच्छा लाभ आप कमा पाएंगे या अच्छी सक्सेस आप हासिल कर पाएंगे। लेकिन यात्राओं में अब संघर्ष दिखाई देगा, असुविधा ज़्यादा दिखाई देगी या फिर यात्राओं से आप परेशान हो सकते हैं। जो जॉब कर रहे हैं उन लोगों को मनचाही जगह पर ट्रांसफ़र हो सकता है और जो लोग स्पोर्ट्स या एक्टिंग से जुड़े हुए हैं उन्हें नए काम मिलने अब शुरू हो जाएंगे। साढ़े साती अभी भी बाकी है 17 जनवरी 2023 तक, इसलिए कर्ज लेने से बचेंगे तो ही अच्छा रहेगा। तो ये था बृहस्पति का राशिफल आपकी राशि पर। और आइए अब बात करते हैं उपायों की। अगर आप बृहस्पति के दुष्प्रभाव से पीड़ित हैं तो अब मैं जो आपको उपाय बताने जा रहा हूं वो आपको अवश्य ही करने चाहिए। सबसे पहले आप दशावतार विष्णु कवच या लक्ष्मी नारायण कवच का पाठ कर सकते हैं, और या फिर यदि आप पाठ पूजा में समय नहीं दे पाते हैं तो इन कवच को धारण कर सकते हैं। और यदि आपको ये कवच धारण करने हैं तो फिर स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क करना पड़ेगा, क्योंकि जब जब विशेष मुहूर्त होंगे, जब जब विशेष पर्व होंगे, तब हम कवच का निर्माण करते हैं आपके लिए। तो आपको जो भी सूचनाएं हमको चाहिए वो आपको सूचनाएं देनी होगी, तब आपके लिए कवच बनेगा और वो कवच सिर्फ आपको ही काम करेगा। दूसरा उपाय, आप पुखराज पहने या फिर आप पुखराज की जगह पे उपरत्न सुनहला पहन सकते हैं। बृहस्पति जो ग्रह उसके यंत्र की अंगूठी बना करके धारण कर सकते हैं, या जो पैंडल पहनना चाहते हैं वो बृहस्पति ग्रह के यंत्र के साथ में पुखराज या सुनेला जो भी सामर्थ्य है उसके अनुसार जड़वा करके धारण कर सकते हैं। बृहस्पतिवार को ये पैंडल या अंगूठी पहननी चाहिए और बृहस्पतिवार को सूर्योदय से एक घंटे के अंदर अंदर। बृहस्पति ग्रह का पिरामिड या नवग्रह पिरामिड जहां आप सोते हैं वहां साइड टेबल पर या अपने बेडरूम में रखना चाहिए, जिससे माइंड, बॉडी और सोल पर नेगेटिव इंपैक्ट नहीं हो और ये सारी चीज़ें ट्यूनअप रहे। पारद विष्णु प्रतिमा पर या पारद विष्णु प्रतिमा घर की पूजा में स्थापित करके नित्य उस पर अभिषेक करना है। वो अभिषेक ठीक आप जल में थोड़ा सा केसर डाल करके कर सकते हैं, दूध में केसर डाल के कर सकते हैं, और या फिर जल में दो बूंद इत्र की डाल करके कर सकते हैं। अभिषेक करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का उच्चारण करते रहना है, चाहे जोर से करें चाहे मन ही मन करें। हर बृहस्पतिवार के दिन जब तक बृहस्पति वक्री है या आपकी कुंडली में बृहस्पति इंपॉर्टेंट है तो आप हमेशा भी कर सकते हैं, हर गुरुवार को नियमित कर सकते हैं। अन्यथा जब तक बृहस्पति वक्री है उस समय तक करें। बृहस्पतिवार के दिन गाय को गुड़ या केला खिलाएं। जहां पर गाय को देखना संभव नहीं है, गाय को ढूंढना संभव नहीं है, वहां पर आप जो भी नीडी पर्सन हो उन्हें गुड़, केला, चने की दाल या फिर कोई भी पीली वस्तु का दान कर सकते हैं। संतरा भी दान कर सकते हैं, पपीता भी दान कर सकते हैं। अब मैं जो मंत्र बता रहा हूँ उसमें से कोई भी मंत्र जो आपको इजी लगता है उसका आपको जाप करना है जब भी आपको समय मिले। सबसे पहले एकाक्षरी बीज मंत्र है ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः, ये एकाक्षरी बीज मंत्र है। फिर बृहस्पति का बीज मंत्र है ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुर्वे नमः। तो जो आपको इजी लगता है उस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं जब भी आपको समय मिले, चाहे सुबह मिले, शाम को मिले या फिर ड्राइव करते हुए मिले। भक्ति के लिए कोई भी समय निश्चित नहीं होता, आप कभी भी कर सकते हैं। तो ये था वक्री बृहस्पति का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, और ये हमने आपकी जन्म कुंडली में से एक चंद्रमा को आधारित बना करके लिया है। आपकी अपनी कुंडली में बृहस्पति की स्थिति क्या है, कौन से ग्रह के साथ में है, किन ग्रहों के प्रभाव में, किन ग्रहों की दृष्टि में है, कौन सी दशा चल रही है, नौवास में बृहस्पति की पोजीशन क्या है, ये सब कुछ आपकी कुंडली के आधार पर जाना जा सकता है। तो यदि आप इस बृहस्पति का सिर्फ आपके ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा वो जानना चाहते हैं तो फिर अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूरी है, और उसके लिए स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं वहाँ पर संपर्क स्थापित करना है, अपॉइंटमेंट फिक्स करना है, और फिर आप और मैं आपकी कुंडली पर, आपकी जिज्ञासा पर, आपकी समस्याओं पर ही बात करेंगे और जो भी समाधान होगा वो मैं आपको जरूर बतलाऊंगा। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, भगवान विष्णु आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।